हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi. StudyIQ IAS Hindi में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay. जी ट्वेंटी की बैठक चल रही थी, आप जानते हैं, और इस दौरान जो सबसे बड़ी खबर आई थी वो आई थी India-Middle East-Europe mega economic corridor के बारे में। What is the project and why is it being proposed? तो इसे अमेरिकन प्रेसिडेंट ने, जो बाइडेन ने, अ बिग डील, सबसे बड़ी डील के तौर पर रिकॉग्नाइज किया है। और क्यों इसका इतना ज़्यादा महत्व है, इसे आपको एग्जाम के लिहाज से समझने की ज़रूरत है। देखिए, इस मैप पर अगर देखें तो इंडिया, भारत यहाँ है, ये वेस्ट एशिया है, यानी मिडिल ईस्ट जिसको हम वेस्ट एशिया कहते हैं, ठीक है, पश्चिमी एशिया, और यूरोप के बीच एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाने की बात हुई है और ये अनाउंसमेंट हुआ है जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि इसके ज़रिए शिप लाइन, शिप लिंक, ठीक है, ट्रेन लिंक, ये ट्रेन का लाइन जो बना हुआ है, तो इसके ज़रिए जो एस्टैब्लिशमेंट किया जाएगा वो rail and shipping corridor establish किया जाएगा, ठीक। ग्रीन हाइड्रोजन जो भविष्य का ईंधन है, ग्रीन हाइड्रोजन को बढ़ावा देने और उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए ये कॉरिडोर बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। साथ ही हाई स्पीड डेटा केबल या ऑप्टिकल फाइबर का लाइन बिछाना, ये भी इसमें शामिल है। इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी केबल की लाइन बिछाई जाएगी, ठीक है। ये सारी इसमें योजनाएं हैं। तो rail and shipping corridor, green hydrogen, data cable और इलेक्ट्रिसिटी केबल इत्यादि की लाइन इसमें बिछाने की योजना है, ठीक है। कैसे ये कॉरिडोर काम करेगा? इंडिया से हम जा रहे हैं, यहाँ जो रेड वाली कंट्री दिख रही है ये है यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। जो ग्रीन वाली कंट्री है ये कंट्री है सऊदी, फिर पिंक वाला ये है जॉर्डन और ब्लू वाला है इजराइल। इन सारी कंट्रीज को होते हुए हम पहुंच जाएंगे भूमध्य सागर, और भूमध्य सागर से ये कंट्री है इटली, फिर फ्रांस और इधर है जर्मनी। तो हमारा जो एक्सेस है इस पूरे कॉरिडोर का वो भारत, भारत से होकर वेस्ट एशिया और वेस्ट एशिया से होकर ये पहुंच जाएगा सीधे यूरोप तक। इसमें ईस्ट कॉरिडोर भी है, दो कॉरिडोर इस प्रोजेक्ट के भीतर हैं, ईस्ट कॉरिडोर और नॉर्दर्न कॉरिडोर, पूर्वी कॉरिडोर और उत्तरी कॉरिडोर। ईस्ट कॉरिडोर इंडिया को कनेक्ट करेगा अरेबियन गल्फ से और नॉर्दर्न कॉरिडोर इसको कनेक्ट करेगा यूरोप से, ठीक है।
चलिए अब देख लेते हैं, आगे बढ़ें उससे पहले कि Amrit Upadhyay 007 मेरे इंस्टा का पता है, आप चाहें तो मुझसे यहाँ जुड़ सकते हैं। Amrit Upadhyay 007 टेलीग्राम का पता है जिस पर मैं पीडीएफ दिया करता हूँ। साथ ही एक इंपॉर्टेंट सूचना ये भी है कि P2I बैच का जो अगला डेट है, अगली डेट पर जो बैच आ रहा है वो है 11 सितंबर को सुबह में 8 बजे का बैच। तो 8 बजे सुबह की इस बैच में अब एडमिशन लेने का समय कम रह गया है। 11 सितंबर से बैच की शुरुआत है। हिंदी में तो है ही, साथ ही इंग्लिश में और इंग्लिश में भी है। आप चाहें तो अमृत लाइव कोड यूज़ करके इस बैच में एडमिशन ले सकते हैं। तो सत्तर हज़ार का ये कोर्स आपको उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा। इसमें बहुत सारी चीज़ें फ्री हैं, जैसे कि टेस्ट सीरीज, प्रीलिम्स और मेंस के लेवल पर दोनों ही फ्री है। साथ ही क्रैश कोर्स एसआईपी और एसआईएम यानी सक्सेस इन प्रीलिम्स और success in mains crash course free है। इसके अलावा वन टू वन मेंटोरशिप की सुविधा है और ग्रुप मेंटोरशिप की सुविधा है, इवेल्युएशन, लाइव क्लासेस, ये सब तो हैं ही। तो सारे फीचर्स आप चेक कर सकते हैं कैसे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ एक लिंक है, उसको क्लिक कर लीजिए और उसमें एक ब्रोशर है, उसको पढ़ लीजिए, तो सारे फीचर्स आपको पता चल जाएंगे, या फिर फ़ोन नंबर है उस पर कॉल कर लीजिए। चलिए हम अपनी बातचीत में आगे बढ़ें और देखें कि क्या है खास। भारत मध्य एशिया यूरोप आर्थिक गलियारा में कौन-कौन से देश शामिल हैं। देखिए, एक एमओयू साइन हुआ है। एमओयू का मतलब क्या हुआ है? मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है, जिसमें भारत ने साइन किया है, अमेरिका ने साइन किया है, यूएई जो हमने अभी मैप पर देखा, सऊदी, फिर इटली, फ्रांस, जर्मनी, यूरोप की ये तीन कंट्रीज और साथ में यूरोपियन यूनियन। तो इन सब ने एक एमओयू साइन किया है। इजराइल और जॉर्डन भी इसमें हैं एक साथ, ठीक है। एमओयू साइन नहीं हुआ है इनका, लेकिन इजराइल और जॉर्डन इसके पार्ट हैं। दूसरी बात, इसके बैकग्राउंड को थोड़ा सा समझेंगे तो ये जी देशों की पहल पीजीआईआई का हिस्सा है ये कॉरिडोर। तो इसका मतलब क्या हुआ, जी सेवन कंट्रीज का एक इनिशिएटिव है पीजीआईआई। पीजीआईआई का मतलब क्या हुआ? Partnership for global and global infra and investment, ठीक है। Partnership for global infra and investment, ये हुआ पीजीआईआई का मतलब, जो कि जी सेवन देशों का इनिशिएटिव है। किस लिए इनिशिएटिव है? जी सेवन देशों द्वारा विकासशील जो देश हैं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, उनमें इंफ्रा में फंड मुहैया कराना, विकासशील देशों के इंफ्रा को बढ़ाने में फंड देना, ये इनिशिएटिव है। और इसी इनिशिएटिव का एक पार्ट है भारत मध्य एशिया यूरोप आर्थिक गलियारा। तो जी सेवन देशों की जो समिट हुई थी जापान में 2023 में ही, मई 2023 में एक समिट हुई थी जापान में हिरोशिमा में, उसमें इस आर्थिक गलियारे को India Middle East Europe economic corridor को लेकर सहमति बनाने की कोशिश यूएसए ने की थी बहुत अपने देशों में, ठीक है। इसके अलावा इंडिया और यूएसए के जो एनएसए हैं, अजीत डोभाल और उनके काउंटर पार्टनर उस तरफ, उनकी भी मीटिंग्स हुई थी मई में, उसमें भी इस पर बातचीत हुई थी। इसके अलावा जनवरी 2023 से ही यूएसए ने इसके लिए बहुत सारी कंट्रीज से बातचीत करनी शुरू की थी। तो एक तरीके से देखिए तो जनवरी 2023 से जिस बातचीत की शुरुआत हुई, उस बातचीत को इतने तेजी से इंप्लीमेंट किया गया है, ये अपने आप में बहुत खास है, ठीक है। चलिए अब सवाल है कि उद्देश्य क्या है इसके। उद्देश्य की अगर बात करें तो एनर्जी और डिजिटल कम्युनिकेशंस को बढ़ावा देकर इन देशों की, जो इस क्षेत्र के देश हैं, इंडिया, मिडिल ईस्ट और यूरोपियन यूनियन के जो मेंबर्स हैं या यूरोप के जो कंट्रीज हैं, इस पूरे क्षेत्र में संपन्नता यानी प्रॉस्पेरिटी को बढ़ाना इसका मकसद है। तो एनर्जी और डिजिटल कम्युनिकेशन पर सबसे ज़्यादा जोर है, ठीक है। इसीलिए एक चीज़ यहाँ ये भी देखिए कि इसीलिए इसको एक और नाम दिया जा रहा है। वो नाम क्या है? इसे कहा जा रहा है green and digital bridge across continents, green and digital bridge across continents and civilizations भी इसे कहा जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि सभ्यताओं के बीच और महाद्वीपों के बीच में ग्रीन और डिजिटल ब्रिज की तरह ये पूरा प्रोजेक्ट है। इसीलिए एनर्जी और डिजिटल कम्युनिकेशन को बढ़ाकर इन देशों की संपन्नता बढ़ाना इसका मकसद है। दूसरा, लो और मिडिल इनकम कंट्रीज यानी कम आय वाले और मध्यम आय वाले देशों में अवसंरचना की कमी को दूर करना, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी को दूर करना और साथ ही मिडिल ईस्ट में जो इनसिक्योरिटी का भाव है उसको कम करके शांति स्थापित करना, ये इसका मकसद है, ठीक है। लेकिन आप जानते हैं कि जो भी इस तरह के प्रोजेक्ट होते हैं वो जियोपॉलिटिकली उसका मकसद कुछ और होता है। तो इसका एक बड़ा मकसद है चाइना के BRI को काउंटर करना। उसका रीजन क्या है? जी सेवन के जिस पहल की हम बात कर रहे हैं, पीजीआईआई यानी partnership for global infra and investment, इसका भी मकसद BRI को काउंटर करना है। चाइना को ही काउंटर करने के लिए इसे भी इनिशिएट किया गया था, ठीक है। तो BRI ऑलरेडी 10 ईयर हो चुके हैं, 10 साल हो चुके हैं BRI को, लेकिन BRI में बहुत सारी ऐसी चीज़ें दिख रही हैं जिसकी वजह से अब वो थोड़ा कमज़ोर दिख रहा है, उसको आगे बात करेंगे। हम देखते हैं अब कि ये जो कॉरिडोर बनाया जा रहा है ये काम कैसे करेगा। इसके उद्देश्य को हम समझ चुके हैं। अब देखिए, कमर्शियल हब्स को कनेक्ट करना इसका एक मेन एम है। तो ये क्या करेगा, इस पूरे रीजन में, इंडिया, मिडिल ईस्ट और यूरोपियन रीजन में ये कमर्शियल हब्स जितने हैं उनको कनेक्ट करेगा। ठीक है, क्लीन एनर्जी को बढ़ावा देगा, जिसमें क्लीन एनर्जी में सबसे ज़्यादा नाम किसका आ रहा है, ग्रीन हाइड्रोजन। तो ग्रीन हाइड्रोजन को बनाना, उसका निर्माण करना, ठीक है, उसको विस्तार देना और ट्रांसपोर्ट करना, क्योंकि कॉरिडोर बन रहा है तो ट्रांसपोर्ट इसमें एक महत्वपूर्ण आयाम है। एनर्जी ग्रिड का विस्तार, टेलीकम्युनिकेशन और इंटरनेट पहुंच का विस्तार करना, ये सब काम करने के इसके तरीके होंगे और यही उद्देश्य में भी आप लिख सकते हैं। अब सवाल है कि चीन के BRI को ये कैसे काउंटर कर रहा है, इसके लिए देखिए पीजीआईआई जो मैंने कहा जी सेवन देशों का इनिशिएटिव है, ये बेसिकली चीन को काउंटर करने के ही प्रयास में माना जाता है इसे। और अभी जो इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाया जा रहा है इंडिया, मिडिल ईस्ट और यूरोपियन क्षेत्र में, ये भी चाइना को काउंटर करने के लिए एक टूल के रूप में इस्तेमाल करने की बात हो रही है। ठीक है, दूसरा, मिडिल ईस्ट में किसी ने नहीं सोचा था कि भारत और अमेरिका इतने करीब आएंगे और इतनी तेजी से आएंगे। तो भारत और अमेरिका के बीच में बहुत ज़्यादा मजबूत टाई अप देख रहा है, दिख रहा है मिडिल ईस्ट में, और भारत ऑलरेडी मिडिल ईस्ट में काफ़ी मेहनत करते आ रहा है। पिछले कुछ सालों में देखेंगे आप तो यूएई और सऊदी को लेकर इंडिया का रुख बिल्कुल स्पष्ट है कि इन दोनों ही देशों में इंडिया ने ठीक-ठाक समय दिया है इनके साथ संबंध को बेहतर करने के लिए। ठीक है, तो चीन का जो Belt and Road Initiative है, दरअसल पीजीआईआई का ही एक्सटेंशन अभी जो आईएमईई बन रहा है, ये अभी BRI को ही करारा जवाब देने का एक तरीका है। दूसरा, मिडिल ईस्ट में भारत और यूएसए का मजबूत होना, भारत भी इस समय चाइना के अगेंस्ट ही रहता है और अमेरिका चाइना के अगेंस्ट ही रहता है। तो मिडिल ईस्ट में अगर ये दोनों साथ में आ रहे हैं तो ये चीन के लिए चिंता का विषय है। दूसरा, BRI जो 10 साल हो चुका है, इसका 10 ईयर होने के बाद ये अब स्टैग्नेंट हो गया है। 2019 में ये अपने पीक पर था। 2019 में ही आपको ध्यान होगा जी सेवन देशों की तरफ से इटली पहली ऐसी कंट्री थी जिसने BRI को ज्वाइन किया था। और आज इटली कहाँ आ गया है? आज इटली आ गया है India Middle East Europe economic corridor में शामिल हो गया है। इसका मतलब अब इटली की तरफ से एक संकेत है कि वो हो सकता है आने वाले समय में BRI से एग्जिट कर जाए, और ऐसे संकेत और भी देशों से आ सकते हैं, क्योंकि अभी जिस कॉरिडोर की हम बात कर रहे हैं इसका एक्सटेंशन होना लगभग तय है। इसमें बहुत सारे कंट्रीज और शामिल होंगे, एशिया के भी, मिडिल ईस्ट के भी और यूरोप के भी। तो ये ज़्यादा मजबूत होगा और जैसे जैसे ये मजबूत होगा संभावना है कि BRI कमजोर हो। दूसरा, BRI स्टैग्नेंट हम क्यों कह रहे हैं हो गया है, क्योंकि BRI में जितने भी कंट्रीज शामिल हैं वो तो ऑलरेडी कर्ज के जाल में फंसे ही हुए हैं, उन्हें फंसा रखा है चाइना ने, लेकिन चीन खुद भी कर्ज के जाल में फंस गया है। चीन खुद डेट क्राइसिस से गुजर रहा है। अब क्योंकि वो चीन खुद कर्ज के जाल में फंस गया है, उसका रियल एस्टेट का पूरा जो सेगमेंट है वो डेट में है, कर्ज में है, तो इस पूरे का इम्पैक्ट BRI पर दिख रहा है और BRI अब थोड़ा स्टैग्नेंट होते दिख रहा है। ठीक है, तो अब ये जो कॉरिडोर आ गया इसकी वजह से BRI को मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। चलिए, भारत के क्या फायदे होंगे ये देख लेते हैं। सबसे पहला फायदा तो ये है कि भारत के लिए कि पाकिस्तान का एक वीटो खत्म हो गया है। अच्छा, आगे बढ़े उससे पहले एक और बात अमेरिका वाले में देखिए कि आई टू यू टू आपने सुना होगा। आई टू यू टू का एस्टेब्लिशमेंट चार देशों ने मिलकर किया था। देखिए, आई टू यू टू में चार देश कौन थे? इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएसए। ठीक है, ये एस्टेब्लिशमेंट ऑलरेडी दिखा रहा है कि इंडिया यूएसए किस तरीके से क्लोज आ रहे हैं और इसमें यूएई और इसराइल भी हैं। तो इसराइल तो ऑब्वियसली यूएसए की तरफ से रहता ही है, यूएई भी इसमें शामिल था। तो मिडिल ईस्ट में अब ये टाई अप और ज़्यादा मजबूत होता दिख रहा है। ठीक है, तो भारत अरब प्रायद्वीप में अब भारत को की जो रणनीतिक भागीदारी होगी, जो स्ट्रेटजिक एंगेजमेंट है, वो बढ़ जाएगी इस कॉरिडोर के बनने के बाद। दूसरा, पाकिस्तान का वीटो खत्म हुआ। इसका मतलब क्या है, देखिए इस पूरे मैप पर समझ में आएगा आपको। पहले 90 के दशक से आपको पता है हमने अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी चेंज की थी और हम चाहते थे कि हमें एक ट्रेड रूट मिले। ये पाकिस्तान है, अगर हमें यहाँ से अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया होते हुए, ईरान होते हुए हमें अगर रूट निकालना था, जिसकी डिमांड लगातार इंडिया करता रहा है पाकिस्तान से कि यहाँ से एक्सेस दे दो हमें, लेकिन ये एक्सेस हमें कभी नहीं मिला और पाकिस्तान ने हमेशा ही डिनाई किया है इंडिया को इस एक्सेस को देने के लिए। तो ये पहुंच नहीं बन पा रहा, इसी को हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान हमेशा इसमें वीटो करते रहा है। अब ये वीटो करने वाली बात खत्म हो गई क्योंकि पाकिस्तान के वीटो की का कोई रेलेवेंस नहीं बचा, अप्रासंगिक हो गया, इसलिए क्योंकि हम अब इस रूट से बहुत आराम से रेल और शिप लाइन के जरिए पहुंच जाएंगे यूरोप, ठीक है, जिसमें मिडिल ईस्ट हमारा पूरा कवर हो जाएगा। तो अब मिडिल ईस्ट जाने के लिए हमें पाकिस्तान से मन्नत करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक, देखिए पहले से भी एक रूट है ऑलरेडी, जैसे ये अदन की खाड़ी है, उसके बाद ये रेड सी है, और यहाँ आपको पता है रेड सी में ये वाला पोर्शन जो है स्वेज कनाल है। लेकिन आपको पता है स्वेज नहर बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड है और ऑलरेडी यहाँ बहुत ट्रैफिक की समस्या है। यहाँ से महंगा भी पड़ता है, घूम कर जाना पड़ता है। जब हम इस कॉरिडोर को बना लेंगे तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है और विश्व के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। ठीक है, तो अरब प्रायद्वीप, पहला तो पाकिस्तान का ये वीटो खत्म हो गया कि भाई जगह दोगे तभी हम जा पाएंगे। दूसरा, अरब प्रायद्वीप में भारत की रणनीतिक भागीदारी बढ़ जाएगी। चीन को काउंटर करना हमेशा से भारत के फायदे में है और ये कॉरिडोर ऑलरेडी चीन को काउंटर करता हुआ दिख रहा है। ठीक है, चीन का नुकसान हमने समझ लिया है कि भाई BRI ऑलरेडी इंपैक्ट हो रहा है इससे। BRI को के प्रोजेक्ट्स कई सारे ऑलरेडी घाटे में चल रहे हैं, खुद कर्ज के जाल में फंसा हुआ है। 2019 में BRI पीक पर था, लेकिन फिलहाल डेट क्राइसिस में चाइना खुद फंसा हुआ है। दूसरा, इटली ने जो संकेत दिया है वो भी हम समझ चुके हैं। तो भारत के फायदे में चाइना का ये नुकसान हमेशा काउंट किया जाएगा। तो कागज़ पर तो इसमें जो फायदे बताए जा रहे हैं वो अलग हैं, लेकिन दरअसल इसका एक फ़ायदा ये भी है जो आप अपने आंसर में भी लिख सकते हैं कि चीन को एक BRI को काउंटर करने के लिए एक बड़ा टूल साबित होगा आने वाले समय में। तो मेरे ख्याल से आप पूरी बात समझ गए होंगे।
अपना ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.